अस्सलाम अलेकुम, जुलेखा के दुनिया में आप लोगों के स्वागत है, मैं अपना बागीर्चा दिखा रही हूँ, देखे मिर्च का पेर सब मैं लगाई हूँ, बहुत सारा फूल दे रहा है मिर्चा में, बहुत मिर्चा लगी है कुछ और ज्यादा फूल लगी है, एक थोड़ा मोटा वाले लंबा है, और ये मिर्च तो मैं पहले भी देखाई हूँ आप लोगों को, इसमें छोटी-छोटी मिर्च होती है, इसमें भी एदम छोटी-छोटा भी है, अब फूल हो रही है, एक यहाँ है पेर, इसमें भी बहुत सारा फूल है, ये पेर है, इसमे फूल हो रही है, इसमें भी देखें, बहुत सारा फूल हो रही है, फूल होना सुरू ही है, अब फलेगी, इसमें भी छोटी-छोटी मिर्च होती है, इसमें भी बहुत सारा फूल है, एक यहाँ है पेर, एक यहाँ है पेर, एक यहाँ है पेर, इसमें अब फूल देगी, बाकि सारा पेर में फूल हो रही है, ये सारा पेर मिर्च का है, किसी में छोटा, किसी में लंबा, किसी में मोटा, मिर्च होती है, अभी हुई नहीं है, फूल खिल रही है, एकादबो हुई है, बहुत तीखा, बहुत मिर्चा तीखा है, देखे ये मीर्क के पेर में बहुत ज्यादा ध्यान देना पड़ता है इसको ज्यादा गीला ज्यादा पानी भी नहीं डालने को थोड़ा सुखा रहेगा ज्यादा पानी डाल देने से फूल ज़र जाती है इसमें हमेशा खाथ पानी डालते रहिए पानी कम डालिए जतना सुखा रहेगा फुल गिरने का चांस कम रहेगा और इसमें हमेशा कमपोज उमपोज डालिए इसका खाट डालिए मिर्च का धूप में पूरा फुल धूप में रखना चाहिए इसमें धूप लगने से इसमें मिर्च होगी छा में रखना नहीं है यतना धूप लगी यतना अच्छा सारा मेरा मिर्चा के पेर में फूल खिल रही है देखिए इसमें मोटा मोटा मिर्चा इसमें मिर्च भी हुई है देखिए अभी होगी और एक इधर है छोटा मिर्च है पेर छोटा है लेकिन इसमें मिर्च होगी बड़ा बड़ा इसमें छोटी छोटी मिर छोटी है इसमें भी छोटी छोटी इस सामें बराबरा मिर देखे इसमें छोटी मिर्च होती है हम लोग इस तरह समझते हैं कि इसका छोटा देखिए, तोड़ ली हूँ, एक ही मिर्चुई है, बाकी सारा बहुत सारा फूल हुई है, होगी, चोटी चोटी पत्ती है, इसलिए मैं बोलती है, इसमें छोटी होगी, इसमें मीडियम साइट के होगी, इसमें भी फूल हो रही है, कुछ-कुछ. अब देखिए, फलने के बाद मैं दिखाऊंगी आप लोगों को, अभी फूल खील रही है, सारा हो जाएगी मिर्च, तो मैं दिखाऊंगी आप लोगों को, कैसा लगा आप लोगों को हमारा मिर्च की पेर, कॉमेंट करके बताईएगा, सब्क्राइब किजिएगा, लाइक कर दीजिएगा, अल्ला हाफीज,